नहीं, earlier we are giving 15 minutes for reading, now 20 minutes. <clears throat> आपको जितनी इंस्ट्रक्शन है वो प्रॉपर फिल, प्रॉपर माइंड में बिल्कुल आपने वहाँ पे ये नहीं कि आपने आया पहले पेंसिल से कर दिया, then again you are writing with the ball pen, ठीक है, पेंसिल अलाउड नहीं है। 20 मिनट्स आपने कुछ भी नहीं लिखना है, क्योंकि जितने भी आपका मॉनिटरिंग करेंगे वो सारी रिकॉर्डिंग जाएगी आपकी रीजनल ऑफिस, ये ध्यान पे रखना है अपना। <clears throat> कोई भी मूवमेंट अगर आपकी होती है, पहले तो जो आपका इन्विजिलेटर है उसको पूछेंगे, फिर आपके सारी रिकॉर्डिंग, हर रूम की रिकॉर्डिंग होगी वो। तो कई बच्चे हैं ना शरारती जो करते हैं इधर उधर, तो वो बहुत उसका इम्पैक्ट, क्योंकि आपके अपने स्कूल में एग्जाम हो रहे हैं, बहुत से ऐसे स्कूल्स हैं आपको पता ही है जहाँ पे सब कुछ ही होता है, ये सारी चीजें उन्होंने रखी है। तो सेम इसीलिए आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ, प्रैक्टिकल का अपना सारा अपडेट रखो। अभी आपके पास टाइम अभी भी है, अगर आपसे स्कीपिंग नहीं होती है शेडो प्रैक्टिस करो। शेडो मीन्स कि स्कीपिंग नहीं है तो ऐसे रिस्ट को रोटेट करके जंपिंग करनी है। पता है शेडो प्रैक्टिस क्या होती है? क्या होता है? What do you mean by shadow practice? Hmm, shadow means कि आपने कोई भी एक्टिविटी विदाउट इक्विपमेंट के करनी है, ठीक है, चाहे वो स्कीपिंग हो, चाहे आपकी टेक्निक हो। समटाइम you have seen कि आप कैसे किसी, अगर आपको कभी मौका मिले, अकेडमीज जो बड़े-बड़े सेंटर बने वहाँ पे ऐसे मिरर लगे होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या है, अगर suppose you are a batsman, तो हमने क्या करना होता है, वो ऐसे उनको स्टांस अपना चेक करेंगे, ठीक है, आपका आई कॉन्टेक्ट, आपकी बैक लिफ्ट, बेसिक्स क्या होता है हमारा standing position, your body weight should be on your both legs equally distributed. And आपने देखा होगा समटाइम बैट्समैन ऐसे टो ऐसे कर रहे होते हैं, ठीक है, कई आगे होते हैं, और फिर आपका जो आई कांटेक्ट होता है वो बोथ आईज पैरेलल होनी चाहिए टुवर्ड्स बॉलर। ये बेसिक चीजें हैं, ये टेक्निकल चीजें, चीजें हैं जो आपको आगे अच्छे लेवल पे काम आती है। फिर आपने ये है, ये आपका बैक लिफ्ट है। When we are doing N I S तो हमको ऐसे आधा आधा पौना पौना घंटे खड़े करके रखते थे, उसके बाद हाथ ऐसा शिवरिंग शुरू हो जाएगी। स्टार्टिंग में तो it will be very difficult, इसीलिए 3 मंथ्स वो आपको फिजिकल फिटनेस कराते हैं, सो that आप जब भी कोई एक्टिविटी करो, अगर if you want to demonstrate any activity, first of all you should be a physically fit. अगर हम, हम बच्चों को ऐसे दिखा रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, ठीक है, तो हमारी बैक लिफ्ट जब तक प्रॉपर नहीं होगी है तो हम डेमोस्ट्रेट क्या करेंगे, हम किसी को क्या सिखाएँगे? तो वो मिरर इसीलिए लगे होते हैं। उसमें हम क्या करते हैं, ये फुटवर्क है, ये हमारा बॉडी वेट है, ठीक है, ये बॉडी वेट है। बॉडी वेट में आपका नीज फ्लेक्स होने चाहिए, बैक एक्सटेंड होनी चाहिए, इंपैक्ट ऑफ the ball आपका कहाँ पे होना चाहिए। ये सारी छोटी छोटी चीजें होती हैं जिससे आपका पूरी टेक्निक, जिसको हम स्किल्स बोलते हैं। आपने कई प्लेयर देखे होंगे जैसे उनका एग्जीक्यूशन ऑफ शॉट्स, यहाँ से आए, ये खेला और उसमें एक्स्ट्रा पावर होती है। कोई आ रहे हैं, मार रहे हैं, उतनी पावर से बॉल नहीं जा रही है। That is the impact of the ball. आपका जो बैट का बॉल के साथ कांटेक्ट हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है, ठीक है, उसी से फोर्स आपकी ज्यादा आएगी। Then your follow through, ये आपने खेला, let your body goes towards the direction of ball, ये आपका ज-, इसको हम बोलते हैं फॉलो थ्रू। हर गेम में दो चीजें बेसिक्स होती है, एक आपका इनिशियल स्टांस जिसको हम स्टार्ट बोलते हैं, और your finishing, that is your follow through. आप कोई भी गेम खेलो, ये आपने रैकेट मारना है, that is your back lift, hit करके उसको डाउनवर्ड आ गए, that is your stance. उसके बाद जो कंप्लीशन ऑफ that stroke, कोई भी एनी गेम आप खेलो, अब टेबल टेनिस में क्या शुरू कर दिया उन्होंने, पहले हम ये करते थे पूरी पावर। चाइनीज क्या करते हैं, जो डोमिनेट करते हैं वर्ल्ड में, वो आते हैं, ये आपने मारा, दूसरे के लिए रेडी हो गए। सपोज आगे भी बंदा खेल रहा है, उसने स्टॉप कर दिया, उसको डिफेंस कर दिया, उससे डबल स्पीड से वापस बॉल आएगी, तो वो क्या कर रहा है, ये फिनिश करके यहाँ पे आ गए। अब यहाँ से आप जा रहे हो, ये जा रहे हो, उधर उसने स्टॉप कर दी बॉल, ब्लॉक कर दी है, you are unable to pick that ball. Small action, finish कर रहे हैं ऐसे ऐसे करके, ऐसे भी नहीं जाने दे रहे हैं इनको, ये आ रहे, ये फिनिश किया रेडी, ये फिनिश किया रेडी। तो ये टेक्निक्स जो स्पोर्ट्स मेडिसिन है, बायोमैकेनिक्स है, ये डे बाय डे इंप्रूव करते रहते हैं आपके। अभी मैं ख्याल लास्ट मैंने आपको बताया था ना, एक बच्चा अपना अंडर 17 रैंक इंडिया का, वर्ल्ड का रैंक 1 बना है, बताया था आपको लास्ट टाइम ना? नहीं बताया? दिल्ली का लड़का है Paras Jain, first time in the history of table tennis he ranked 1 in world championship. China, आप सोचो भी चाइना जितने चाइनीज हैं आपके, मतलब उनसे आगे तो कोई निकल ही नहीं सकते। उनका जो सेकंड थर्ड फोर्थ प्लेयर होते हैं वो भी वर्ल्ड, मतलब आप कह लो अगर जो फर्स्ट सेकंड प्लेयर को निकाल दो वो भी वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत लें, पर उनकी टर्न ही नहीं आती है। मैक्सिमम वहाँ से क्या कर रहे हैं वो, they are shifting to other countries. अब जब तक वहाँ मालोंग बैठा है कोई खेल नहीं सकता।
उनका जो अब हम एक जैपनीज देखते हैं या जिमनास्ट देखते हैं, वो तेरह चौदह में एज की उम्र में क्या कर रहे हैं? They are taking medal in Olympics. तो वो बेसिक्स हैं। तो उस लड़के को मैं पूछ रहा था कि अभी आपको जो अभी पंचकुला में मैच हुए हैं कि आपका क्या है, क्या एक्सपीरियंस है। अभी 19 का है और इस साल वो सेमी खेला है सीनियर्स का, मेंस का, मेंस के क्वार्टर फाइनल या सेमीफाइनल में था वो लड़का। टोटली गेम चेंज है। उसका बॉडी देखो, when he is doing exercises, thighs muscles के पता लग जाता है ना, जो ट्रेनिंग करता है डेली, आप वर्कआउट कर रहे हो तो आपकी बॉडी जो उससे ही पता लग जाता है बॉडी पोस्चर से कि how much you are doing regular exercises, आपकी fitness, the way you enter in the ground that will show your confidence. आपने देखा होगा जो अच्छे प्लेयर्स होते हैं उनका ग्राउंड में एंटर करने का तरीका ही कुछ और होता है, और जो एक्सपोजर जिनको कम मिला होता है वो कैसे जाता है, डर डर के। कभी भी देखना आपने, उसके माइंड में एक ही होगा, मैंने क्या प्रेशर होगा कि रिजल्ट देना है, वो अपने सोच के चला होगा अपने ऐसे। और जिनको जो यूज टू है, जो प्रोफेशनल है, जिन्होंने इतने मैचेस खेले हैं, इसीलिए हम बोलते हैं ना एक्सपोजर मिलना बहुत जरूरी है किसी भी गेम में, पढ़ाई हो, आपकी स्टडी में हो, आप कोई भी any work you are doing, जितना आपको एक्सपोजर मिलता जाएगा उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। आप जितने ज्यादा मैचेस खेलोगे आपको उतना कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, फिर आपको डर नहीं होगा। आपको पता है मैच खेलना है ग्राउंड में, at that time whatever the situation you have to do according to that. Pre planning के साथ अगर आप जाओगे, मैंने ये करना है, ऐसे करूंगा, वो सोचूंगा, कुछ नहीं होगा। अगला दूसरा भी खेल रहा है। अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट पे, ओपोनेंट के वीक पॉइंट पे जरूर कंसीडर करते हैं, बट सिचुएशन के हिसाब से जो बेटर करेगा, एग्जीक्यूट अच्छा करेगा, वो विनर होता है। दो प्लेयर्स दोनों अच्छे हैं, टेक्निक है, सब कुछ है, but when the actual match is there, वहां पे आप क्लिक करते हो, वहां पे आप अपनी परफॉर्मेंस देते हो, that player is better. ठीक है, प्रैक्टिस में हम यहाँ से देख रहे हैं जी ये बहुत अच्छा खेलता है, जब एक्चुअल मैच आता है तो बस वो दिमाग में एक चीज की मैंने परफॉर्म करना है, मैंने मेडल लेना है, वो दिमाग कहीं और चल रहा है, आपका माइंड का और बॉडी का कॉन्टेक्ट नहीं सही चल रहा है, कोऑर्डिनेशन ठीक नहीं हो रहा है। ठीक है, वन एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, दिखा एक बार पहले ही बताया था, यहाँ इंडिया लिखा है, ग्लव्स पे इंडिया लिखा है। ठीक है, जिसका मैच होता है वो पहले ही डर गया जी ये तो इंडिया प्लेयर है, इसके ग्लव्स में, इसके टी शर्ट पे इंडिया लिखा है। तो कोचेस ने उसको गाइड किया कि अगर आपने ये इंडिया अपनी चेस्ट पे लेना है तो आपको इसको हराना पड़ेगा। आप सिर्फ इसका फेस देखो, अपना टारगेट देखो, यही टी शर्ट कहते हैं आपके पास आएगी। अब ये बच्चे जाते हैं ना खेलने, वो देखते हैं ये इंडिया प्लेयर से मैच पड़ गया है, ठीक है, तो वो आधे वैसे ही घबरा जाते हैं।
इंडिया आप तभी खेलोगे जब उसको हराओगे, ठीक है, वो टी शर्ट तभी आपको मिलेगी। तो that is the main thing life में। अगर आपने कोई भी काम करना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी प्लानिंग अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। सेकंड आपका एग्जीक्यूशन ऑफ that skills, जो आपके पास टैलेंट है, जो आपके पास पोटेंशियल है, उसको राइट टाइम पे राइट जगह पे अगर आप यूज करते हो, then will be आपको बेटर बेटर रिजल्ट मिलते जाएँगे। और सबसे मुश्किल काम क्या होता है, when you are at the top, ठीक है, आप टॉप पे हो, रैंक वन है, उसको मेंटेन करना सबसे मुश्किल काम है। आप एक बार ऊपर चल गए, दूसरी बार नीचे आ गए, ठीक है, वो क्या बोलते हैं, fluctuation of in your performance, whether any field. एक परफॉर्म आपने कर दिया लेवल पे, उसको जो मेंटेन करना है, वहाँ पे आपने अपने आप को मेंटेन करना है, that is the main thing. जो वहाँ पे सर्वाइव करेगा लॉन्ग टाइम के लिए, उसको हम क्या बोलते हैं, that is a perfection of that particular players, जिनको हम सेंचुरी का अवार्ड देते हैं, बेस्ट प्लेयर्स, ठीक है। वो अलग ही उनके क्राइटेरिया होता है कि इतने साल से इस, अब जैसे आपके कई यहाँ पे वर्ल्ड लेवल पे ऐसे प्लेयर्स हैं जो इतने साल से खेल रहे हैं। Some of the players they are last time जो आपका ओलंपिक है, किसी का फोर्थ था, किसी का फिफ्थ था। आप ये देखो, देखो पंद्रह बीस साल से वो रिप्रेजेंट कर रहा है अपनी कंट्री को, it means कि उसने अपनी पूरी कंट्री में इज नंबर वन, और बीस साल आप अपने आप को मेंटेन कर रहे हो, that is quite difficult. क्योंकि ओलंपिक में पार्टिसिपेट करना ही सेल्फ एक कह लो कि ग्रेट अचीवमेंट है। आप क्वालिफाई करते हो, वो ये नहीं है कि आप यहाँ पे इंडिया के टॉप के हो, you are qualifying. क्या क्राइटेरिया होता है क्वालिफाइंग का? हम्म, अगर आपने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करना है तो what is the criteria? Suppose आप इंडिया के नंबर वन प्लेयर हो, will you qualify?
Qualifying
Qualifying criteria रखा होता है उन्होंने हर गेम का, ठीक है। ये नहीं कि आप अपने कंट्री में बेस्ट हो तो आप क्वालिफाई कर गए हो। There is a norm and condition for Olympic, उस लेवल के लिए उन्होंने अपने क्वालिफाइंग के क्राइटेरिया रखा होता है। अगर आप उसको क्लियर करते हो, ये नहीं आप छोटी सी कोई कंट्री है, आप वहाँ के चैंपियन हो and you are going for Olympics, ठीक है, उनके नॉर्म एंड कंडीशन है। अगर आप थ्रोइंग इवेंट में हो, आप ट्रैक एंड फील्ड इवेंट में कहीं पे भी हो, तो वो उनका क्राइटेरिया अगर आप उसको ऊपर जाते हो तो आप वहाँ क्वालिफाई करते हो। तो that is a main thing कि आप पंद्रह साल से बीस साल से खेल रहे हो, you are representing your country for a, वो भी ओलंपिक लेवल में। आपके अभी जालंधर से जो है अपने हॉकी के लेजेंड प्रगट सिंह, वो फोर टाइम उन्होंने रिप्रेजेंट किया इंडिया को ओलंपिक्स में, एज ए कैप्टन भी किया है। Now is a sports minister, आजकल वो स्पोर्ट्स मिनिस्टर पंजाब है।
ठीक है, वो भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि आपने 20 साल अपने चार लगे हो, आप फोर मतलब ओलंपिक्स आप जा रहे हो, अपने कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हो। तो ये कुछ एक प्लेयर्स ऐसे हैं जो क्रिकेटर हैं आपके 18 years 19 years they are playing for the country. अब तेंदुलकर को आप देख रहे हो 100 सेंचुरीज, ठीक है, कह रहे थे ना तो तेंदुलकर उसका वो रिकॉर्ड ब्रेक करेगा अपना कोहली, तो अब वो पिछले दो साल से कोई सेंचुरी नहीं है। It is quite difficult, hundred means hundred, hundred centuries करना बहुत बड़ी बात है, एक सेंचुरी नहीं होती यहाँ पे। तो ये कुछ एक जीनियस है। आप फुटबॉल वाले देख लो, वो, वो फुटबॉल में इंजरीज कितनी होती है, वो तो ओपोनेंट को देखते हैं कि आपको पता है कि ओपोनेंट है, ये मेन स्ट्राइकर है, वो कहीं ना कहीं स्लाइड मारेंगे, क्या होगा, आपको कार्ड मिल गया, ठीक है, आपको नेक्स्ट मैच के लिए बाहर कर दिया। वो ऐसे प्लेयर को, डिफेंसर को बोलेंगे, डिफेंडर को, चलो स्लाइड करो जी, स्लाइड कर रहा हूँ, स्टड लग गए, इंजर्ड हो गया तो गया, टीम गई। Same in the case of hockey, जहाँ आपका <clears throat> body contact के बहुत चांसेस होते हैं। तो ये, ये सारी चीजें बेसिक्स। अब आप लोग हैं, आप लोग अभी क्या करते हो, आपका क्या शेड्यूल है सारा दिन का बताओ, कोई फिजिकल एक्टिविटी का बता दो ना मुझको। इवन बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो वॉक भी नहीं करते हैं, घर से उठे स्कूल बाइक पे आ गए, ठीक है, यहाँ से ट्यूशन चल गए, आप व्हाटसएवर your आपका डे का पूरा शेड्यूल है, not even walking, घर पे अपने रूम में चल गए, वहाँ खाना मिला, टीवी देखा, पढ़े, सो गए, that's all. और ये जो ग्रोइंग आपकी स्टेज है, ग्रोइंग जो एज है, इस पे आपको जितना आप फिजिकली फिट कर, फिटनेस करोगे उतना आपका लाइफ का क्या होता है, वो बढ़ता है स्पान। यही मेन एरिया है, यही मेन क्राइटेरिया है, यही मेन स्टेजेस हैं जो ग्रोइंग स्टेजेस एडोलसेंस। जितना आप वर्कआउट करोगे, method of use and disuse, आप जितना अपने बॉडी को इन्वॉल्व करोगे किसी एक्टिविटी में, उतनी वो स्ट्रेंथनिंग आप में होगी। इसीलिए हम बोलते हैं ना भी सुबह उठो, कुछ नहीं, अपना स्कीपिंग करो, अपने थर्टी एक पुशअप्स कर लो, सिटअप्स कर लो, ये तो बेसिक चीज है। थोड़ी हाई नी एक्शन कर ली है, अगर आपके वहाँ पे कहीं पार्क है, अब तो सारा खुला, you can go for fifteen twenty minutes for jogging. अगर नहीं है तो घर पे कोई साइकिलिंग कर लो, नहीं कुछ है तो स्कीपिंग कर लो। स्कीपिंग कितने की आती है, अगर स्कीपिंग भी नहीं आती है तो शेडो प्रैक्टिस कर लो, ऐसे जंप करते रहो। ये बेसिक्स हैं, ये दे-, देखते रहना। जब आप फोर्टीज के पास जाओगे आगे, then you realise कि हमने कितनी एक्टिविटीज की है, क्या किया है। और आधे आजकल तो आज की डेट में तो बच्चों को diabetes, overweight due to your eating habits, जो आप फूड खा रहे हो, सबसे ज्यादा जो काम खराब हो रहा है that is your diet system.
और ये वर्स हो रहा है आने आने, आने वाले टाइम में बिल्कुल ही खराब हो जाएगा। इवन अब तो ये जो आपका जोमेटो और ये चले ना, बच्चे खेलने जा रहे हैं, वहाँ फोन करते हैं, चलो जी आ गया पिज्जा, आ गया, खा लो बर्गर। अदरवाइज पहले कहीं खेलने बच्चा जाता था, वो खाना खाएगा, ठीक है, चपाती खा रहा है, दाल सब्जी कुछ भी, जो पनीर या नॉन वेज जो भी है। Nowadays they are enjoying this fast food. I have seen so many times, मैं तो जाता रहता हूँ जैसे उनके साथ, वो ऑर्डर दे के अपने खा रहे हैं, that's all. सुबह मैच खेलना है, वो फिर कहीं दो तीन मैच एक्स्ट्रा आ गए, जहाँ पे कोई आपका थ्री टू सेट चल गए, दो तीन मैच हो गए, तो फिर वो क्रैम्प पड़ रहे हैं, कोई बैक पेन है, किसी के मसल्स पे हो गई है, शोल्डर दुख रहे हैं। ये सारे जो जितने भी नए बच्चे खेल रहे हैं, मेन प्रॉब्लम आ रही है डाइट नहीं है आपके। अब आप देख लो ना, अगर जिस बच्चे ने सारा दिन खाना क्या है, डाइट क्या, खाने की तो किसी की है नहीं, चपाती। आगे क्या होता था, लोग फिजिकल एक्टिविटीज करते थे, साइकिलिंग करते थे, तो दे यूज टू अपना मक्खन घी उन्होंने खाना ही है, ठीक है, पांच छह चपाती खानी खानी है। अब बच्चा क्या दो चपाती खाते हैं बस, तीन बस तो बस चलो, और गर्ल्स का तो एक चपाती खाई है, that's all. तो कहाँ से स्ट्रेंथ होगी, फिटनेस कहाँ से आएगी? आज की डेट में अगर आप बच्चों को बोलो ना भागो, और फिर आप देखो तो आपको अपने आप हंसी आएगी, भागना नहीं आता है, रनिंग करनी नहीं आती है। अगर अभी आप जाओगे तो अभी देखना क्या हाल होंगे।
तो कितना रन पे
अभी तो आपका जस्ट हल्का ही रखा है उन्होंने, इसीलिए फिफ्टीन का कर दिया ना, अदरवाइज थर्टी का होता था। अब उन्होंने फिफ्टीन कर दिया कि due to this all lockdown, ये सारा कोविड करके। तो अदरवाइज आप देखोगे बच्चे भागते कैसे हैं, आप अपने आप हंसोगे।
परफॉर्मेंस के साथ
नेचुरली परफॉर्मेंस के हिसाब से मिलेंगे ना मार्क्स।
लड़कों को लड़कों का
लड़कों का जैसे आपका होता है ट्वेल्व मिनट्स, गर्ल्स का होता है नाइन मिनट्स।
नहीं सीटीएस में सेट किया और
हाँ, वो मैं बता तो रहा हूँ आपको, ये बता तो रहा हूँ, ट्वेल्व और नाइन मिनट्स फॉर गर्ल्स। उसके बाद से जो सिटअप्स हैं, पुशअप्स हैं, उसका डिफरेंट क्राइटेरिया है।
कितने पुशअप लगाना है मुझे
थर्टी सेकेंड में आपने मैक्सिमम लगाना है, कितने लगा सकते हो आप?
थर्टी सेकंड पंद्रह
हम्म,
मैक्सिमम वाला क्राइटेरिया सही नहीं है।
लगेंगे।
तो थोड़े थोड़े लगाई जाएंगे।
नहीं प्रॉपर ऐसे थोड़े नहीं लगाने कि आप पुशअप कर रहे हैं, ऐसे ही कर रहे हैं, हिल रहे हो। Just you have to body को ग्राउंड के बिल्कुल पैरेलल लेके जाना है, फिर ऊपर उठाना है, ऐसा प्रॉपर।
कई तो लगते ही नहीं।
वो हमने देखना होता है ना, कहीं तो ऐसे ही अभी ऐसे अपने कर रहे हैं, बस ऐसे ऐसे जस्ट कर रहे हैं, हाँ, वो बॉडी ऐसे है, ऐसे है, that is not a pushups. पूरी पैरेलल होनी चाहिए आपकी बॉडी, प्रॉपर पैरेलल डाउन होगी, चेस्ट लगेगी, ऊपर आओगे। ये जो आपको अब चलो आपका तो निकल गया, अब ये सारा ठीक हो गया सारा, तो आपको वो खेलो इंडिया की जितनी बैटरीज है, जितने टेस्ट है, that is compulsory for each and every student.
फ्रॉम the first on तो आपका प्लस टू तक। उसमें जैसे फ्लेमिंगो टेस्ट है, फिर सिट एंड रीच टेस्ट है, ठीक है। फिर आपने जैसे आपका बैलेंस बॉडी का बनाना है हमने, फ्लेमिंगो टेस्ट है, you have to raise your one hand straight, ठीक है, other leg you have to fold, then you have to bend down. आप बेंड डाउन कर रहे हो ऐसे, ठीक है, ऐसे पकड़ के ऐसे इसको टच करना है, then you have to stay, that is a coordination ability. फिर ऐसे एक आपको ना टैपिंग का है, ऐसे दो राउंड में जैसे वो होती है ना आपका, जिसको हम बोलते हैं फ्रिस्बी, ठीक है, वो हमने रख दी है, उसको टैप करना है। टैप मीन्स कि आपने कितनी फास्ट ऐसे हैंड को उस पर मारना है, उससे आपके रिफ्लेक्सेस चेक होते हैं, ठीक है। वो छोटे बच्चों का उन्होंने एक बैटरी बनाई है कि हम उससे ये पता करें कि किस बच्चे की कौन सी मूवमेंट बहुत अच्छी है। अगर आपकी टैपिंग बहुत फास्ट है तो वो बच्चा क्या होगा, जितनी भी आपकी ये table tennis, badminton, lawn tennis, वो उस गेम के लिए उसको हम प्रेफर कर सकते हैं। ये आपका कोऑर्डिनेशन हो गया। Then आपने you have to lay down, बैठना है सिटिंग पोजीशन में, फिर एक्सटेंड करना है लेग्स को, ऐसे एक बेंच बना होगा, ठीक है, उसके ऊपर आपने फॉरवर्ड लीन करना है बॉडी को, उसमें मार्क लगे होते हैं, जैसे ये सपोज मैंने यहाँ पे लेग्स रख दी है, इसके ऊपर बने, जितना मैं एक्सटेंड करूँगा हैंड को आगे वो आपकी फ्लेक्सिबिलिटी है, ठीक है, वो फ्लेक्सिबिलिटी चेक होगी आपकी। ऐसे उन्होंने डिफरेंट टेस्ट रखे हैं। फिर रेस है, उसका टाइम नोट करेंगे। अगर उनको लगता है उस स्कूल का कोई एक्सेप्शनल बच्चे हैं तो उनको they will pick. ये थ्रू आउट इंडिया का होगा और सारी, सारा रिकॉर्ड उनके पास होगा। ये नहीं कि हम कोई भी स्कूल उसको डिनाई नहीं कर सकते हैं, that is compulsory for each and every school. उनके पास सारा पोर्टल में वहाँ रिकॉर्ड आ जाएगा हर स्कूल का। तो then they find out, फिर वो हाइट देखेंगे कि किस बच्चे की हाइट कितनी है, वेट कितना है, बीएमआई टेस्ट होता है ना जो, वो चेक करना है। सारी चीजें जब नोट होगी आपको ऐसे, फिर वो ये this is one of the best way to find the talent. आपको टैलेंट वहाँ से मिल गया, then you pick them for the SAI centre, centres, जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के सेंटर्स है, वहाँ पे उनको उनकी स्पेशल कोचिंग चलेगी। अभी तो आपका दिल्ली में ये जो केजरी गवर्नमेंट है, केजरी सरकार है आपके, उनका एक बहुत विजन बहुत अच्छा है, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी, उन्होंने वो आगे दिया है। मैं भी देखो अगर होता है कि नहीं है। Just if you are a playing, if you are playing any game, अगर आप कोई स्टेट रिप्रेजेंट करते हो तो क्या होता है, automatically you are going for a 15 days आपका कैंप लगेगा, महीने के लिए कहीं चल जाओगे, again there is a tournament, again you are going for that. तो आपका यहाँ पे if you are not attending school for 2-3 days तो क्या होता है, कितना आपको काम मिल जाता है, ठीक है। टीचर बोलेंगे आपका कोई टेस्ट मिस हो गया, सपोज आपकी नेशनल आ गई है, इधर से आपके सीबीएसई के एग्जाम आ गए, तो सीबीएसई का कहीं पे भी कोई वो नहीं लिखा है कि आप अपना गेम करो, वो बोलेंगे आप एग्ज़ाम दो। तो बच्चा खेलेगा क्या? सेकंड उसने उन्होंने बोला है जो बच्चे खेलने वाले हैं they are totally free from any academical कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी, वो बच्चा वहाँ पे खेलेगा, उसको एक डिग्री मिलेगी ग्रेजुएशन की। वो उसकी एडमिशन वहाँ पे होगी, उसको वहाँ डिफरेंट कोचेस मिलेंगे वर्ल्ड क्लास के, वो सिर्फ़ गेम करेगा, पढ़ाई की कोई टेंशन नहीं, वो after four years completion of that उसको वहाँ पे डिग्री मिलेगी that is valid जैसे हम ग्रेजुएट करते हैं ना ग्रेजुएशन की, वो ग्रेजुएशन होगी। And he or she will be entitled for any jobs otherwise क्या होता है, आप इंडिया खेल रहे हो, आप after tenth plus two time नहीं है। अब जितने भी आपने बड़े प्लेयर्स देखे हैं क्रिकेट के, ये कोई कोई वहाँ पे कॉलेज यूनिवर्सिटी गए हैं? आपका तेंदुलकर है, कोहली है, टाइम कहाँ? क्रिकेट वालों को तो वैसे ही टाइम नहीं है, वो तो पूरे महीना महीना रहते हैं, सब ग्रेजुएट हैं, कोई मास्टर डिग्री भी है, किसी को कर्नल की भी वो मिली है, धोनी को मिली है, कपिल देव को मिली है, that is honour. तो वो ऐसा काम अगर कहते हैं अगर हम शुरू करेंगे फिर आपके बच्चे निकलेंगे आगे। आप यहाँ स्पोर्ट्स कॉलेज देखो जाके, आज से पंद्रह साल पहले, दस साल पहले इंडिया के जितने आपके यहाँ से एथलीट निकले हैं, हॉकी प्लेयर निकले हैं, कोई हिसाब ही नहीं। अब क्या हो गया, उन्होंने क्या कर दिया, उसको कॉलेज बना दिया, आर्ट्स एंड स्पोर्ट्स कॉलेज। ना वो आर्ट्स कॉलेज का रहा ना वो स्पोर्ट्स, सारा खत्म। और जितनी जगह देख लो यहाँ पे उनके कॉलेज के पास है, अगर उसको सारा मेंटेन वो करें प्रॉपर, वहाँ पे सारा सिस्टम करें, नॉमिनल चार्जेस रखें, अच्छे कोचेज रखो आप, नॉमिनल चार्जेस रखो, जो आपका नेशनल प्लेयर्स हैं उनको फ्री रखो, आपकी इनकम भी वहाँ से होगी, बच्चे भी आने शुरू हो जाएँगे। बट वो ऐसे ही है चला हुआ, आधी जगह तो यूजलेस है, सारा पेड़ पत्थर बुरे हाल है वहाँ पे। और सेंटर में ऐसी जगह कहाँ मिलती? और आप यही सेंटर कहीं और जाके देखो, जैसे हमारे यहाँ जिम्नास्टिक का सेंटर है, यही सेंटर एक इलाहाबाद में, सारा इक्विपमेंट फॉरेन से, सब चीजें एडजस्टेबल है वहाँ पे, जो भी वहाँ पे इक्विपमेंट्स हैं वो सारा फॉरेन से है। अब इन्होंने भी लेके आए यहाँ पे, <clears throat> but वो क्या है, जो बच्चे आते हैं, बच्चे इतने ज्यादा हैं, कोचेज एक है, अब डेढ़ सौ बच्चा आ रहा है, ये सारी गेम क्या है, इसमें हेल्प देनी होती है बच्चे को। अगर वो बच्चे ने कोई भी समर शॉट करना है, कुछ भी होना है, वहाँ पे कोच को खड़े होना पड़ता है उसको हेल्प देने के लिए। अगर आपके पास डेढ़ सौ बच्चा आ रहा है रोज, तो एक कोच क्या करेगा?
तो उसकी उनकी तो बारी नहीं आएगी, हफ़्ते बाद आएगी। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, ये that is a planning part but अभी ये थोड़ा सा शुरू हुआ है, जब से ये आए हैं अपने स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो डाइट थी वो बच्चों की दोबारा शुरू हो गई है। आगे क्या होता था, इनको डाइट मिलती है वहाँ पे, जैसे आपको एक मिल्क का पैकेट हो गया, बनाना टू, और वो आपका बादाम वगैरह की गिरियाँ वगैरह देते हैं। तो that that will be जो बच्चे गरीब, आज की डेट में कौन है? स्पोर्ट्स कर रहा है, जो जिम्नास्टिक होगी, रेसलिंग होगी है, या एथलेटिक्स है, वो मिडल और लो, लोअर मिडिल क्लास के जो फैमिली है उनके बच्चे करते हैं। बाकी जो घर में एसी में रहना है, जिसने कारों में रहना है, वो स्पोर्ट्स कौन करता है? बहुत कम है। और जो स्ट्रेंथ वाली गेम है, जहाँ पे आपका स्ट्रेंथ मेन यूज़ होती है, वहाँ पे तो एथलेटिक्स है। अगर आपने दिन में प्रैक्टिस करनी है, भागना, जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए, तो वो तो आपको, अब मिल्खा सिंह का नाम सुना है? उनका बेटा क्या खेलता है? Is a golf player. Golf देखी कभी गेम? यहाँ से एक शॉट मारा, पीछे आदमी चल रहा है उसका सामान लेके,
गाड़ी के ऊपर
वो उधर पहुंचेगा, फिर उधर से मारेगा, चल इतना काम।
ऐसा
पैसा है।
दूसरी और चौथा तीसरा।
तो उस, उनके फादर को, मिल्खा सिंह को किसी ने पूछा प्रेस में कि you are a world class athlete, ठीक है, आपका वर्ल्ड में नाम था, ये सब कुछ है, तो आपका बेटा ये क्या खेल रहा है गोल्फ? Why not कि ये भी अगर एथलेटिक्स में आता, आपका रिकॉर्ड ब्रेक करता जो आपने एक रखा था, उन्होंने रखा था कितने साल तक उनका रिकॉर्ड रहा इंडिया में। वो कहते हैं जिस बच्चों ने सुबह से शाम एसी में कारों में घूमना करना, वो क्या एथलेटिक करेगा? यहाँ पे तो each and every time you have to faint. हम लोग कहते फेंट हो जाते थे, चक्कर आ गए, गिर गए, बेहोश हो गए, again we start the practice. वो ऐसा टाइम था। और आर्मी में तो आपको पता है पहले क्या, वहाँ पे तो वैसे ही वो फिटनेस का बहुत ज्यादा होता था काम। तो वो मतलब बड़ा अच्छा एग्जाम्पल उन्होंने दिया। आप जितने भी देख लो एथलेटिक्स में, जितने भी बच्चा होगा एथलेटिक्स का, they are a lower and middle class family. जितने भी आपके आ रहे हैं अभी, आप क्रिकेटर में देख लो, ये फास्ट बॉलर जितने भी आए छोटे छोटे टाउन से आए, ठीक है। तो ये वर्ल्ड में जितने भी आपके अच्छा ब्लैक हैं, वो सारे स्ट्रेंथ गेम में डोमिनेट करते हैं। आप कोई भी बॉक्सर वर्ल्ड क्लास देखो, प्रोफेशनल ब्लैक, हंड्रेड मीटर देख लो, टू हंड्रेड मीटर देख लो, आपको रेयर ही मिलेगा कोई और। या फिर आप चल जाओ टेन थाउजेंड, वो कीनिया, इतनी इतनी सी कंट्री है, बिल्कुल छोटी छोटी कंट्रीज हैं, उनके जितने लॉन्ग डिस्टेंस के जो मैराथन रेसेस के हैं, वो सारे वो डोमिनेट कर रहे हैं वर्ल्ड में। एक उनका आइडियल बन गया, उसके नीचे सब लोग उनको देख के they start this. और सबसे मुश्किल काम है लॉन्ग ड्यूरेशन एक्टिविटी। अगर आपने रनिंग करनी है, आप एक दिन रनिंग कर लोगे हंस हंस के, चलो आज मैं दस किलोमीटर भागा हूँ, बड़े खुश हो गए, दो दिन, उसके बाद नहीं, you can't do this.
Body को चीज़ करवा दी।